Hey guys good morning and I am so sorry क्योंकि व्लॉग एक दिन लेट हो गया। वैसे बहुत ज़्यादा दिन बाद आया है तो ये आज मॉर्निंग की रिकॉर्ड है आ, इस ड्रेस में क्योंकि मैं कल रिकॉर्ड करके पोस्ट करने वाली थी वीडियो बट क्योंकि कल मुझे ज़ुकाम हो गया था और मेरी आवाज़ बहुत अजीब निकल रही थी। वैसे है ही अजीब बट ठीक है अजीब निकल रही थी तो इसलिए मैंने नहीं बनाया वीडियो। और ये मैं इसलिए डाल रही हूँ कि एक और बात के लिए मुझे बहुत thank you बोलना था क्योंकि सबके है ना कम हुए ही हैं लोग, है ना। बट यार आप में से एक भी मेरा सब्सक्राइबर कम नहीं हुआ, एक भी नहीं मतलब सिंगल एक इंसान भी नहीं। So thank you so much तो बहुत ज़्यादा thank you सबको और ऐसे ही बने रहिए चैनल के साथ और अब स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। तो मॉर्निंग की शुरुआत आज वेनसडे है, मैंने आज का ही व्लॉग बनाया ये। और जो बात मुझे बोलनी है वो मैंने दो दिन पहले रिकॉर्ड कर ली थी तो वो मैं लास्ट में बोलूँगी, ठीक है। तो ये मैं मॉर्निंग में चाय पीकर ऊपर आती हूँ, ये मैंने प्लांट्स लगाए हैं तो इनकी मैं रोज़ इनमें पानी डालती हूँ, इनको ध्यान रखती हूँ इनका। तो अभी मैं ऊपर आई हुई हूँ, देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। अभी मुझे और प्लांट्स लाने, पर जब मेरा घर बन जाएगा तब लाऊंगी। तो ये कंप्लीट हुआ और फिर मैंने साफ़ किया रूम पूरा ऊपर का, because वो जो फर्नीचर का काम चलता है ना गाइज़, तो बहुत पता ही होगा जिसके चला होगा तो बहुत वो हो जाता है। तो ये देखो सारा कचरा है यहाँ पे, तो ये सारा मैंने इकट्ठा किया, सब झाड़ू लगाई सारे रूम्स में और फिर मैंने इकट्ठा किया इस बोरे में। फिर मैंने आके मेरा काम किया जो काम रहता है जॉब का। उसके बाद गाइस खाली पेट तरबूज बेस्ट है खाना, ठीक है। तो ये खाया मैंने। उसके बाद मैंने बनाया खाना, क्योंकि अभी छुट्टियाँ चल रही हैं स्कूल की, तो मैं खाना हमारे नाश्ता के बाद बनाया। कढ़ी बनाई है गाइस, बहुत फेवरेट है मेरी ये। और साथ में बना रही हूँ मैं नमकीन की सब्जी। खाने में दो चीज़ें हैं। और इसके बाद एक घंटा मैंने रेस्ट किया किचन का काम करके, then मैंने क्लासेस ली। तो क्लास का टाइम अभी दो से तीन या फिर मैं तीन से चार लेती हूँ, या फिर दो, मतलब दो घंटे लग जाते हैं, because मैं अभी टेंथ और ट्वेल्थ को पढ़ा रही हूँ। और उसके बाद मैंने बनाई मैगी। फिर उसके बाद हम फटाफट रेडी हुए और मैं अपनी बहनों के साथ गई मंदिर, नाम नहीं बताऊँगी, मंदिर गई गाइज़, क्योंकि भगवान जी का आशीर्वाद लेना था, क्योंकि कुछ नया स्टार्ट करना है। तो मैंने कहा एक बार माता जी के मंदिर हो आओ। तो अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ ये ये क्या है, और ये मैंने दो दिन पहले रिकॉर्ड कर लिया था, बट मैं व्लॉग बना नहीं पाई। तो देखो ये गाइस क्या है ना, ये देखो ये जो है आपको पता होगा जिन्होंने मेरे व्लॉग्स देखे होंगे, मेरी डायरी है जिसके अंदर मैं लिखती थी कि मैं कब कौन सी स्टडी। तो देखो ये गाइस मैंने लिखा था ये कि कौन सी है ना उत्कर्ष क्लासेस में कौन से सब्जेक्ट की कितनी क्लासेस हैं, बट मैंने कोई क्लास नहीं ली, मैंने फालतू में ही कोर्स लिया था। मैंने क्या किया था गाइस, जीके के शॉर्ट नोट्स बनाए कि इसमें से क्वेश्चन आ जाएगा पुराने ईयर्स के पेपर में से, और साइंस भी मैंने हल्के में ली, बट बहुत गड़बड़ हो गई। पर ये मेरा फर्स्ट टाइम था तो इसलिए मुझे बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं है, बिल्कुल भी, मतलब बिल्कुल भी एक परसेंट भी पछतावा नहीं है गाइस, क्योंकि जस्ट चिल होता रहता है, हो जाएगा अपने आगे। तो गुड मॉर्निंग गाइस, क्योंकि मैंने बताया आपको कि दो दिन पहले मैंने रिकॉर्ड किया था तो सुबह हो रही थी, बट मैंने पोस्ट नहीं किया। तो देखो गाइस, फ्यूचर अब नहीं है, मतलब फ्यूचर में मैं कभी कुछ तैयारी करने वाली नहीं थी पहले, ठीक है। तो रीट में मेरे पहले भी मार्क्स आए थे 121, बट क्योंकि वो जो एग्ज़ाम था वो कैंसिल हो गया और फिर अब जो एग्ज़ाम हुआ वो जीके है, उसमें मुझे पता था कि जीके में मेरा, मुझे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट था कि मेरा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, बिकॉज़ जीके मैंने कभी पढ़ी नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको अपना पूरा बताती हूँ कि मैंने पहले जो मेरा मेन सपना था ना गाइस, जो मैंने 2017 में देखा था, जब मेरी एमएससी कंप्लीट हुई थी ना, तब है ना मैथ्स में गाइस मैं कोचिंग, मुझे फर्स्ट ग्रेड बनना था, ठीक है। तो मैथ्स एक कोचिंग थी, वहाँ पे मैथ्स की फ़ीस थी टेन के, मतलब दस हज़ार रुपये, और जी के भी पढ़ोगे तो थर्टीन के, मतलब तीन हज़ार रुपये। तो मैंने सोचा कि मुझे कहाँ जी के आती है, तो मैंने सोचा कर लेती हूँ कोचिंग। और तब मेरा बिल्कुल था, क्योंकि आपको पता है मैंने पहले ब्लॉग में बताया है कि मैंने है ना पहले है ना अच्छा कमा रही हूँ मैं सेकेंड ईयर से, ठीक है। तो मैंने कहा था कि अब मैं कहा एक बार ट्राई करूँ। तो जो मैं कोचिंग में गई ना, पर गाइस वहाँ पे सेकंड ग्रेड, एलडीसी और फर्स्ट ग्रेड सबकी क्लासेस साथ में लेते थे जीके की। अब आप ही बताओ कि ये ना कैसे चलेगा, मतलब इन सब का कोर्स अलग अलग होता है, इतना मतलब रद्दी बना चला वहाँ पे। और मैथ्स में जिस सर के लिए मैंने वहाँ कोचिंग ज्वाइन की थी, उन्होंने कहा था दो स्टूडेंट हो गए ना तो भी हम आपको वो सर ही पढ़ाएंगे, बट बारह तेरह स्टूडेंट हो गए तो भी उन्होंने उन सर को नहीं बुलाया। और एक यूँ ही सर आए, वो एक बुक लेके आए, उसमें से क्वेश्चन कराते थे सिर्फ, और मतलब बिल्कुल बेकार था। तो मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ। आठ मार्च दो हज़ार अठारह को मैंने कोचिंग ज्वाइन की थी, ठीक है। और मार्च, अप्रैल, मई, जून में जी के उन्होंने फिफ्टी परसेंट कराया, वो भी सब क्लासेस के साथ में। और मैथ्स तो गाइज उन्होंने स्टार्ट की ही नहीं थी, ठीक है। फिर एक इंजीनियर थे, वो सर आए, इंजीनियर कॉलेज में पढ़ाते थे, उन्होंने मेरे भाई को पढ़ाया हुआ है कॉलेज में। तो वो एस एम टोट उन्होंने स्टार्ट किया, ठीक है। और दस पंद्रह दिन तक वो एस एम टोट के पीछे पड़े रहे, ठीक है गाइज। उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं पढ़ाया, तो हमने उनकी शिकायत करी, उन्होंने फिर उनको भगा दिया, ठीक है। फिर एक नए सर आए जुलाई में, और वो मिड मतलब बीच में आए थे जुलाई के, और फिर उन्होंने अगस्त, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक पढ़ाया, बट गाइज बहुत बेकार पढ़ाया उन्होंने। बस एक बुक लेके, तो उनके पास दो बुक थी, वो दो बुक वैसे अच्छी हैं, अपने काम आती हैं। एक घंटा पढ़ाते थे रोज़, और सिर्फ पाँच छः सात क्वेश्चन चुनते वो, उनको कराते गाइज। और तब क्या मुझे अकल नहीं थी, क्यों? क्योंकि उस टाइम पर मैं इलेवन ट्वेल्थ को नहीं पढ़ा रही थी, मुझे सिर्फ इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन आता था, बाकी चैप्टर मैंने कोई, मैं जब पढ़ती थी तब भी मैंने कहीं सही से नहीं पढ़े थे। मैं आपको बाद में बताऊंगी वो भी हिस्ट्री अपनी, ठीक है। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि फिर मैंने छोड़ दिया। फिर मैंने स्कूल ज्वाइन किया दस जुलाई को टू थाउजेंड नाइनटीन में, और और गाइज़ वो बहुत बेस्ट स्कूल है, ठीक है। वहाँ पे सैलरी मैं आपको नहीं बताऊंगी, बट अच्छी सैलरी थी, और ना लोड बिल्कुल नहीं है, सिर्फ आप पढ़ाओ और छुट्टी, मतलब और दो पीरियड खाली मिलते हैं, मतलब बेस्ट स्कूल है। फिर कोरोना आ गया तो ऑनलाइन क्लासेस हो गई, ठीक है। तो फिर तब सिर्फ दो घंटे पढ़ाना पड़ता था। तो फिर तब पापा बोलते थे कि करो रीट की तैयारी करो, और फिर तब जीके नहीं थी तो मैंने सोचा कि मैं कर सकती हूँ, ठीक है गाइस। तो मैंने उत्कर्ष का कोर्स लिया, क्योंकि कोचिंग अच्छी थी नहीं, बट लकीली उत्कर्ष मिल गया। तो मैंने उत्कर्ष अलार्म एकेडमी पे कोर्स लिया, मैंने यूट्यूब पे मैं तीन जो चैनल थे उनसे पढ़ी, पी एन लोधा सर और एक अपना आकाश जी सर हैं वो, इससे आपने सुन रखे होंगे नाम, और एक और चैनल था उसका मुझे नाम याद नहीं आ रहा, बट उसमें क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो मैं वो पढ़ती थी। और फिर मैंने साइंस तो मैंने गाइस सब जगह से पढ़ी, क्योंकि मुझे साइंस में बच्चों को पढ़ाती थी, बट गाइस एक पढ़ना और एक खुद सब कुछ लर्न करके एग्जाम में पेपर देना तो वो बहुत अलग बात होती है गाइस, है ना। तो फिर उसमें मेरे वन ट्वेंटी वन मार्क्स है, और क्योंकि मैं जनरल की हूँ तो नाइन्टी नाइन के हिसाब से मुझे लगा पुरानी कट ऑफ देखे कि शायद मेरा हो जाएगा, ठीक है।
बट गाइज़ वो कैंसिल हो गया और जीके आ गई और नया कोर्स आ गया पूरा। तो तब मैंने डिसाइड किया कि नहीं गाइज़ अगर मेरा इसमें नहीं हुआ तो फिर, क्योंकि अपन गर्ल हैं, जो गर्ल मेरा ब्लॉग देख रही है वो समझ सकती हैं इस बात को कि हम हमेशा प्राइवेट जॉब नहीं कर सकते हैं, आगे हमारी शादी भी होनी है, फिर हम किस घर में जाएँ, कौन हमको जॉब करने दे ना करने दे। तो मैंने ये अपना एक दूसरा चुना, ठीक है। तो ये जो काम गाइज़ इसमें देखो क्या होता है ना, ये मैं आपको पूरा डिटेल में नहीं बता सकती है ना। जो आपके घर में अगर इंजीनियर हो, आपके भाई बहन जो IT line में काम करते हो, तो उनसे आप पूछना कि कैसे क्या होता है। तो ये मेरे भाई ने सिखाया मुझे, ऑनलाइन क्लास ली मैंने वडोदरा में क्लासेस थी ऑनलाइन, वो घर में क्लासेस लेती थी मैं, और डेढ़ साल लगा मुझे सब काम सीखने में, मैं साइड में सीख रही थी, ठीक है। तो इससे अब अच्छा खासा प्रोजेक्ट्स होते हैं इसमें और जॉब है तो मतलब हो जाता है, ठीक है। वो मैं आपको पूरा डिटेल में नहीं बताऊंगी, बट ठीक है। बट ये तो सिर्फ पैसों के लिए, तो ये मतलब अपने घर में काम करो, तीन चार घंटे का रोज़ का काम होता है, तो ये साइड बिजनेस है। बट अभी मेरा मेन मुझे टीचिंग अच्छी लगती है, मुझे पढ़ाना है। बट तो अभी मैं तो क्या कर रही हूँ फिलहाल सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ को सिर्फ मैथ्स पढ़ा रही हूँ मैं, टेंथ को मैं साइंस और मैथ्स पढ़ाती हूँ और ट्वेल्थ को मैं सिर्फ मैथ्स पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो ये मेरा भी चल रहा है और स्कूल की चल रही छुट्टियाँ। तो अभी देखो गाइज IT job जो है तो मतलब IT work है ना, ठीक है, इसमें कोई टाइम की लिमिट नहीं है, आप दिन में बस आपको काम करना है, तीन चार घंटे में काम हो जाता है, ठीक है। और मेरा भाई इसमें हेल्प करता है, तो सैटरडे संडे ऑफ होता है उसमें, तो कुछ नहीं, तो ये काम तो हम नाइट में भी कर सकते हैं, ठीक है गाइज। तो इसके बाद देखो जुलाई में क्या होगा, अभी मैं स्कूल ज्वाइन करूँगी, ठीक है। साथ में मेरी स्कूल का मेरा टाइम रहेगा आठ से दो, और साथ में कोचिंग जो मेरी चल रही है मैं क्लास लूँगी तीन से पाँच, टेंथ और ट्वेल्थ की दोनों में निपटा दूँगी, ठीक है। इस साल क्योंकि मैं सिर्फ गर्ल्स को पढ़ा रही हूँ, बॉयज़ को मैं इस साल नहीं ले रही हूँ, तो टेंथ ट्वेल्थ की, और फिर पाँच से दस के बीच में मैं अपना वर्क कर लूँगी कंप्यूटर वाला, ठीक है। तो ये सब टेन या फिर रात को, और फिर मैंने सोचा कि रात को मैं पढ़ाई कर लूँगी दस से बारह, दस से बारह ही सोचा है वैसे मैंने मैथ्स करने का, क्योंकि रात को अच्छी मैथ्स होती है, और मॉर्निंग में एक घंटा मैं अभी से रोज़ जी के पढ़ूँगी, ठीक है। क्योंकि गाइज ये मैंने फर्स्ट टाइम मैंने जो पढ़ा है मैंने देख लिया है कि आप पुरानी स्टडी ही काम आती है आपकी, तो इसीलिए बस। और कोचिंग तो मैं नहीं करूँगी, कोचिंग करने का मतलब है पैसा बर्बाद करना, ठीक है। तो अभी मैं सिर्फ कोचिंग बच्चों की लूँगी, स्कूल करूँगी और फिर अपना वर्क करूँगी जो IT वाला कंप्यूटर वाला वर्क है। तो ये सब काम तो अपने पैसों के लिए और अपनी खुशी के लिए, ठीक है। उसके बाद अपनी आइडेंटिटी होनी चाहिए गाइज, मतलब इन सबसे ये मैं जो जॉब है ना, इससे पैसा इसे मैं बता नहीं सकती लोगों को, क्योंकि कभी भी अपनी इनकम या कुछ बताना नहीं चाहिए है ना लोगों को। बट यार गाइज मेरे मन में अब बैठ गया है कि मुझे जॉब लेनी लेनी है, because मेरे जो भी फ्रेंड्स हैं ना जनरल के कोई है, उनकी किसी की जॉब है ही नहीं गवर्नमेंट, या तो वो टीएसपी में या फिर एसटी के या एस सी एस टी जो भी है, इन, इनके मतलब रिजर्वेशन मिला हुआ है, मतलब कुछ ना कुछ है। और कुछ इंटेलिजेंट फ्रेंड हैं जिनका मुझे पक्का यकीन है कि अभी रीट में हो जाएगा, वो जनरल के हैं तो वो ठीक है। बट दूसरों से कभी खुद को कंपेयर नहीं करना चाहिए ना गाइज। आपकी सीटें हैं तो आप मेहनत करो ना उतनी, क्योंकि ऐसा भी नहीं कि जनरल वाले ला नहीं रहे, बट हाँ मेरी लिस्ट में कोई नहीं है। तो बस अब मेरा मेरे को गाइज सच बताऊँ ना, ये बहुत से लोग बोलेंगे कि हाँ नहीं होता है सिलेक्शन, तो ऐसे लोग बोलते ही हैं। बट गाइस स्टार्टिंग से ही मैं बता रही हूँ ना आपको, मैंने अभी आपको पूरा बताया कि कभी मैं रीट की तरफ नहीं गई, मैं डायरेक्ट फर्स्ट ग्रेड की तरफ गई थी दो हज़ार अठारह में। बट वो कोचिंग सही नहीं थी और फिर तब इतना ऑनलाइन भी नहीं था कहीं कंटेंट। अब आजकल तो गाइज कंटेंट बहुत है, इसलिए अब मैं सिर्फ और सिर्फ सेल्फ स्टडी करूँगी, अभी से करूँगी, क्योंकि गाइज एक साल तो मुझे पता है कि एक साल तो है फर्स्ट ग्रेड के लिए, ओके। क्योंकि अभी जो एग्जाम हुआ उसी की अभी तक है ना कंप्लीट नहीं हुआ है ना गाइज़ तो अभी है मेरे पास टाइम एक साल तो मैं मान के चल रही हूँ और मैं अभी से अपनी हंड्रेड परसेंट दूँगी, क्योंकि गाइज़ जब मैं स्कूल जाती हूँ, मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ, मेरे पास पैसे आ रहे होते हैं तो मैं बहुत खुश रहती हूँ। और इंसान जब खुश रहता है ना तो वो ज़्यादा अच्छी मेहनत कर सकता है, ये बात मुझे पता है। क्योंकि अभी गाइज़ मैं एक साल स्कूल नहीं गई ना तो मैं घर पर ही थी तो फिर मैं मैं सही में मतलब सिर्फ ऑनलाइन क्लास रही थी, पर तब किसी से कॉन्टैक्ट तो नहीं था ना तो बहुत बोरिंग लगता था। अगर काश इसी जगह मैं स्कूल जा रही होती ना, साथ में स्टडी कर रही होती तो मुझे लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा अच्छा कर सकती थी। पर ठीक है, अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और मेरी चेन्नई सुपर किंग्स पहुंच चुकी है फिनाले में, तो संडे को मैच है। होप करती हूँ, होप क्या पक्का यकीन है सी एस के जीतेगी, फिंगर क्रॉस्ड। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Take care to all of you, bye.